ऑलराइट, सो नमस्ते दोस्तों, फिर से एक बार मैं mitul mehta आप सबका आज के इस सेशन के अंदर हार्दिक स्वागत करना चाहता हूं। ये जो पूरी सीरीज हम कर रहे हैं इसे हम swingtrade हम कहते हैं। stock market के अंदर मैं बिलीव करता हूं कि swingtrade is one of that method जिससे बहुत ही बड़े अच्छे पैसे बनाए जा सकते हैं। इररेस्पेक्टिव टू आप इक्विटी के क्लाइंट हो, फ्यूचर्स में, ऑप्शंस में, आप किसी भी जगह पे किसी भी सेगमेंट को इस्तेमाल करके अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो ये जो स्ट्रैटेजीज हैं एंड uh, उसके अंदर भी हमने ये जो है this our fourth episode, शुरुआत के तीन सेशन के अंदर हमने ये देखा कि सारे लोग स्विंग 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 तो करते हैं, लेकिन स्विंग के अंदर कौन सी छोटी छोटी बारीकियां जो है उसको याद रखनी चाहिए। I hope you have seen all the previous session. If yes then just write yes in a comment section so that मुझे पता चले कि आप में से कितने लोग पहली बार जुड़े हैं। If you are joining for, for the very first time then just write first in the comment section. Otherwise अगर आपने हमारे प्रीवियस तीन लेक्चर्स ऑलरेडी देख लिए हैं तो जस्ट राइट सेकंड और you can just write third in a comment section. Swingtrade अपने आप में एक बहुत ही पावरफुल टूल है एंड मैं ये कह सकता हूँ कि जितने भी इंडिकेटर्स, ऑसिलेटर्स, टूल्स हैं उसमें से majority of indicator oscillators tools are for swingtrade. जैसे आज इस सेशन के अंदर we are going to talk everything about zigzag. Now ये जो zigzag indicator है इसके ऊपर ऑलरेडी बहुत सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, लेकिन zigzag indicator है ना, पता है ये थोड़ा सा ट्रिकी इंडिकेटर है। एंड मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये जो इंडिकेटर है, ये जो एडवांस कॉन्सेप्ट बने उसका जो रूट है, उसकी जड़ें जो हैं वो आपको आज के इस zigzag वाले सेशन के अंदर आपको पता चलने वाली है। I would say कि अगर आपकी चार्ट में आपको सिर्फ एक ही, if you are a price action trader, alright, and अगर आपको सिर्फ एक ही इंडिकेटर या एक ही टूल चाहिए आपके चार्ट के ऊपर, तो आई एम डैम श्योर कि वो हो सकता है आपका zigzag. Now zigzag again I would say ये कितना बेहतरीन पावरफुल टूल है जिसको आप अपने होमवर्क के अंदर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। एट द सेम टाइम अगर आप लाइव मार्केट में किसी भी स्टॉक में एंट्री या exit करना चाहते हैं एंड आप थोड़ा सा कंफ्यूज हैं, ऑलराइट, तो आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने का काम ये इंडिकेटर कर सकता है। आपको ट्रेड करने के लिए जो परफेक्ट लेवल चाहिए एंट्री के, exit के, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के, वो सारे के सारे जो लेवल है आपको ये वाला इंडिकेटर विच इज zigzag ये आपको प्रोवाइड कर सकता है। तो I hope all of you guys are ready, all of you guys are excited. If yes then just write excited in a comment section so that मुझे भी यहाँ पे पता चले। तो जो लोग पहली बार यहाँ पे जुड़े हैं, मैं उनसे थोड़ा सा मैं इतना यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि जो swingtrade ये जो पूरी सीरीज है, आज ये इसका फोर्थ सेशन है। इसके पहले हमने जो भी यहाँ पे देखा that was everything about swingtrade, जो प्राइमरी जो इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए। जैसे हमने यहाँ पे देखा कि टाइम फ्रेम का इंपॉर्टेंस क्या है, स्विंग कहाँ पे बन सकते हैं, कहाँ पे नहीं बन सकते, स्विंग के पार्ट, जैसे लोग कहते हैं कि सिर्फ स्विंग, बट स्विंग अकेला अपने आप में नहीं है, मतलब there is a lot of things. जैसे आपके माइक्रो स्विंग यहाँ पे किसी भी चार्ट के अंदर हो सकते हैं, आपके यू नो माइनर आपके स्विंग यहाँ पे हो सकते हैं, आपके जो मेजर स्विंग है यहाँ पे हो सकते हैं। इनफैक्ट इसमें से कुछ स्विंग ऐसे हैं कि जिसके अंदर आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए। ऑलराइट, स्विंग जो है उसके अंदर swing in a direction of trend and swing in a direction of opposite trend, जिसे हम काउंटर ट्रेंड भी कहते हैं, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये स्विंग के अंदर ही कहलाई जाती है। और एक चीज़ स्विंग के अंदर एक जो चीज़ होती है जिसको आप जानते होंगे विप शोज, हम यू नो आपने नाम तो सुना ही होगा। तो ये विप शोज जो है it is also a part of a swing and अगर हमने इस विप शोज को फिल्टर आउट करना अगर हमने नहीं देखा देन आई वुड से कि swigtrade के अंदर हमें सक्सेस मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। और यही सारे प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है आई एम डैम श्योर आपको आज के इस सेशन के अंदर मिलने वाला है। Alright, alright, so let's move forward and let's try to understand uh, about the zigzag today. आज इस सेशन के अंदर हम zigzag के बारे में ही हम you know आपसे डिस्कशन uh, करने वाले हैं। So if you have any questions regarding zigzag you can keep on asking the questions in a comment section. आपके जो क्वेश्चंस हैं उसको रिलेवेंट टाइम के ऊपर मैं यहाँ पे लेके uh, आपको एक्सप्लेन मैं करूँगा। Alright, so what we are going to see today that हम सबसे पहले तो यू नो जो zigzag है इसको हम देखेंगे, इसका पर्पस, सिग्निफिकेंस, इसको स्मूथ कैसे किया जाए, क्योंकि zigzag क्या है कि एक डायनामिक टूल है। अब जैसे <clears throat> आप सुपर ट्रेंड आपने <clears throat> यूज़ किया हो गया, उसके अंदर क्या होता है कि आप अपने वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं। तो zigzag भी एक ऐसी चीज़ है कि मैं बहुत सारे आई वुड से मैंने यूट्यूब के लेक्चर्स को देखा है, बहुत सारे लोग अपने पैरामीटर्स वहाँ पे रखते हैं। नाउ पैरामीटर्स आप चेंज कर सकते हैं, there is no problem in that, and parameters change करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। But one thing which is very very important that is the purpose. आप क्या ढूंढना चाहते हो, आप zigzag से क्या हासिल करना चाहते हो, that is very very important. And वो ही सारी चीज़ें आज इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं। मैं आपको <clears throat> अ, मेरी तीन सेटिंग भी मैं आपको साथ शेयर में करने वाला हूँ, अ, जो मेरे कॉन्फ़िगरेशन है। देखो, अ, आपने ये तो आपने देखा होगा कि जो stock market के अंदर ट्रेंड होता है उसको तीन पार्ट के अंदर मेजरली डिवाइड किया जाता है। एक है आपका लॉन्ग टर्म ट्रेंड, तीसरा है आपका शॉर्ट टर्म ट्रेंड एंड तीसरा है आपका मोमेंटम ट्रेंड। तो ये हर एक पर्पस के लिए you can use a different zigzag and वो सारी चीज़ें I am going to share with all of you in this configuration part. Alright, अब कुछ zigzag ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी यूज नहीं करने चाहिए। क्यों? क्योंकि they are not you know I would say dynamic, I would say. और अगर आप बेसिक zigzag को समझे, ऑलराइट, तो ये पॉइंट आपको ज़्यादा क्लियर होगा। नाउ ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं, but let me first try to share you with a introduction part. तो zigzag के बारे में हम देखें, देखो ये मेरा एक प्लेटफॉर्म है, ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म। आई एम श्योर के आज uh, इस समय पे majority of you know brokers are promoting this platform and आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
मैं यहाँ पे जिस ब्रोकर का मैं प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा हूँ that is Fyers. Trading view का कोई मैं पेड वर्जन ले, लेने का मैं बिल्कुल भी मैं रिकमेंडेशन में नहीं देता, क्योंकि सारे ब्रोकर्स के अंदर ये इंटीग्रेटेड है। And all you need to do is आपको स्लैश यहाँ पे दबा के you just need to click on zigzag. अब जैसे ही zig zag आप क्लिक करोगे एक इंडिकेटर आपके सामने ऐड हो जाएगा और ये कुछ इस तरीके की जो लाइन है वो आपको यहाँ पे दिखेगी। अब आप बोलोगे सर हमको तो दो लाइन यहाँ पे दिख रही है, एक यहाँ पे दिख रही है और एक यहाँ पे दिख रही है। आपकी बात सही है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि एक डायनामिक इंडिकेटर है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस जगह पे मैंने दो zig zag लगा के रखे हैं। ऑलराइट, तो zig zag की जो वैल्यूज हैं उसको आप चेंज कर पाओगे एंड जैसे जैसे आप zig zag के जो वैल्यूज हैं उसको आप चेंज करोगे, ये zig zag का जो ये वाला जो पार्ट है ना, ये देखो ये अभी घूमने लगेगा, देखना। ऑलराइट, देखा आपने? ऑलराइट, तो इस तरीके से आप अपने you know जो भी आपके आई वुड से इंटरेस्ट हैं, बेस्ड ऑन दैट आप यहाँ पे zig zag को यहाँ पे लगा सकते हो। नाउ आप यहाँ पे uh, एक चीज़ को अच्छे तरीके से मुझे पूरा विश्वास है देख रहे होंगे कि ये zig zag का एक हाई इसने यहाँ पे प्लॉट किया, zig zag का लो इसने यहाँ पे प्लॉट किया, लेकिन इसके बाद आपको कोई भी zig zag नहीं दिख रहा होगा, यानी ये जो लाइन है ये आपको नहीं दिख रही होगी। ये इसके लिए नहीं दिख रही है because zigzag by nature ये जो है ये एक लैगिंग इंडिकेटर है। अब because zigzag एक लैगिंग इंडिकेटर है तो होगा क्या कि जो कैंडलस्टिक बन जाएगी, जो कैंडलस्टिक के अंदर जो प्राइस एक्शन हो जाएगा उसके बाद आपको zig zag लेवल देगा। ना आप बोलोगे कि जो हो जाएगा उसके बाद लेवल देगा तो उसका मतलब क्या है? देखो उसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब है, और इसलिए कई बार होता क्या है कि due to the lack of information हमें लगता है कि ये जो इंडिकेटर और टूल है ये अच्छा नहीं है, बट हकीकत में ऐसा नहीं होता। In today's session I am going to share about this zigzag along with the case study, along with some of the entry exit criteria, and I would say some of the best opportunity. कुछ stocks भी हम आज यहाँ पे इसी सेशन के अंदर हम स्कैन करने वाले हैं। तो all I can say is stay connected, stay tuned, and more than that please uh, you know write all the points which I am sharing with all of you. Alright, are you guys taking notes? Please help me in a comment section. अच्छा अच्छा मुझे आप ये भी बता सकते हो कि आप में से कोई लोग uh, इसके पहले zigzag का कोई you know इस्तेमाल आप करते थे, आप किसी स्टॉक के अंदर आप इसको देखते थे, कैसे करते थे? आप कमेंट सेक्शन में अगर आप बताओगे तो I be you know very grateful, क्योंकि मुझे उससे पता चलेगा कि आपका जो नॉलेज है वो zig zag में कितना है। तो देखो zigzag again it is a very beautiful indicator. किस चीज़ के लिए? ये आपको बताता है ट्रेंड। ऑलराइट, ये आपको ट्रेंड नहीं बताता, genuinely I would say trend trading करने के लिए जो आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के जो आपको लेवल चाहिए वो भी आपको यहीं से मिल जाएंगे। ना मुझे पूरा विश्वास है कि आप सारे लोगों ने एक चीज़ के बारे में सुना होगा which is called Dow theory. Alright, अब डाउ थियरी में जो आपके एक्यूमुलेशन एरिया, जो डिस्ट्रीब्यूशन एरिया, जो ट्रेंड एरिया, इनफैक्ट आपके एलियट वेव और आपके जो कौन से वेव जो दूसरे होते हैं ना, गान वेव, एलियट वेव, अब उसमें जो ये one two three four five A B C जो आप करते हो वो सारी चीज़ के लिए I would say zigzag would be very very much helpful. Alright, क्यों? क्योंकि अब देखो मान लीजिए कि मैंने ये zig zag हटा दिया। ऑलराइट, अब मैं आप में से ये दोनों को मैं zig zag को हाइड कर देता हूँ। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसके ऊपर आपको you know what would be your interest And based on that please tell me the level. तो आप बोलेंगे कि सर इसके ऊपर जाएगा तो बाय करेंगे, इसके नीचे जाएगा तो सेल करेंगे। कोई कहेगा कि नहीं ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, आ, आ, आप में से कुछ कह सकते हैं कि नहीं सर यही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आप में से कुछ लोग कह सकते हैं कि यही आपकी प्राइमरी कंसोलिडेशन वाला पार्ट है, फिर कुछ कहेंगे कि नहीं यही वाला पार्ट है। तो होता क्या है, because this tool is dynamic, alright, तो हर एक व्यक्ति इस इंडिकेटर का जो इस्तेमाल करेगा उसका पर्पस क्लियर होना चाहिए। Let's say if I copy your parameters, हो सकता है शायद उससे आपका पर्पस सॉल्व ना हो, ऑलराइट, क्योंकि मान लीजिए कि मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ for identifying the better levels, alright, accurate levels, और हो सकता है कि आप इसका इस्तेमाल एंट्री के लिए कर रहे हो, तो आपका जो पर्पस है it should be very very much clear. जैसे अभी यहाँ पे मैंने nifty में, अब देखो मैं दो zig zag मैंने लगा के रखे हैं, ऑलराइट, ये पहले वाला जो zig zag है, ऑलराइट, सो पहले वाला जो zig zag है उसकी जो यहाँ पे वैल्यू है एज यू कैन सी कि ये है वन और दूसरी है आपकी टेन, ऑलराइट, ये आप वैल्यू लगा सकते हैं। और इसके अलावा जो दूसरा जो zig zag मैंने लगाया है उसकी जो वैल्यू यहाँ पे है as you can see this it is five and it is ten, alright. तो मैंने दो लगाया, पहले में क्या किया, पहले में मैंने वन एंड टेन किया एंड दूसरा मैंने क्या किया, मैंने फाइव एंड टेन यहाँ पे किया। अब ये जो वन एंड टेन मैंने किया है, अब as you can see this, ये जो वन एंड टेन वाला है ये ज़्यादा सेंसिटिव है, ऑलराइट, यानी ये जो स्विंग्स हैं <clears throat> उसको अच्छे तरीके से कैच कर रहा है। लेकिन जो बड़ा वाला जो मैंने zig zag लगाया, ऑलराइट, एक काम करते हैं, एक इसका ये जो बड़ा वाला है ना उसका जो कलर है उसको चेंज करके from blue let's do it red, alright. तो अब आपको शायद मुझे लगता है कि ज़्यादा क्लियर आपको यहाँ पे दिखेगा, ऑलराइट। सो ये जो ब्लू वाला यहाँ पे जो आप देख रहे हैं this is highly sensitive and ये जो रेड वाला है ये थोड़ा सा आई वुड से पीछे चल रहा है, लैग चल रहा है। नाउ अगेन जैसे मैंने बताया कि जो आप स्विंग जो आप देखना चाहते हो बेस्ड ऑन दैट आप पैरामीटर्स लगा लगा सकते हो। जैसे मान लीजिए कि अगर आप में से कोई व्यक्ति ऐसा है कि जो मोमेंटम ट्रेडिंग कर रहा है, ऑलराइट, जैसे आपको बहुत बड़ा यहाँ पे बड़ा स्विंग नहीं चाहिए, दस बीस परसेंट का आपको स्विंग नहीं चाहिए, आप चाहते हो कि दो पाँच परसेंट के फटाफट मुझे स्विंग मिले, ऑलराइट। या अगर आपका पर्पस है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, तो ये जो हमारा you know zigzag की जो वैल्यू हमने लगाई वन एंड टेन, ये वन एंड टेन का इस्तेमाल आप कर सकते हो किस चीज़ के लिए, I would say one of the best use that could be the trail stop loss के लिए। One of the second best use is अगर आपको री एंट्री लेना है, ऑलराइट, कई बार होता क्या है कि हम चार्ट को देख रहे हैं, जैसे nifty ऑलरेडी ये बढ़ चुका है, अब मुझे री एंट्री लेना है, अब री एंट्री के लिए भी मुझे ये मदद कर सकता है। मान लीजिए जब मैं जानता हूँ कि यहाँ पे ये जो मेरा एक प्रीवियस सपोर्ट है और ये zig zag का एक प्रीवियस रेजिस्टेंस है, तो व्हाट आई कैन डू कि ये प्रीवियस रेजिस्टेंस को जैसे ही ब्रेक करेगा I will consider this as a breakout and मैं यहाँ पे बाई की पोजीशन में बना सकता हूँ। So again I would say आप इसका इस्तेमाल ट्रेल स्टॉप लॉस के लिए कर सकते हैं, री एंट्री के लिए भी कर सकते हैं, and one of the basic use, alright, ये इंडिकेटर सबसे बेसिक यूज इसका क्या है कि ये आपको सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल देगा। देखो एक चीज़ के बारे में आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, जान लीजिए, मान लीजिए और अपने जहन में उसको उतार लीजिए। मैंने इस सेशन की शुरुआत में कहा था कि बहुत सारी जो प्रैक्टिसेस हैं इन प्राइस एक्शन ट्रेडिंग उसके अंदर zigzag का इस्तेमाल होता है और उसका ये प्राइमरी आप कह सकते हो कि ये इसका एक टूल है। अब आपने देखा होगा कि एक वेस्टर्न कल्चर में और एक कॉन्सेप्ट प्रचलित हुआ जिसका नाम है demand zone and supply zone. अब कोई इसे क्या नाम दे, कोई कहेगा कि सपोर्ट वाला एरिया, कोई कहेगा रेजिस्टेंस वाला एरिया। अब आप इसको नाम क्या देते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का एरिया या डिमांड जोन या सप्लाई जोन है उसमें एक लेवल तो चाहिए, ऑलराइट। तो ये जो लेवल है वो आपको यहाँ से मिल सकता है, ऑलराइट। अब डिमांड जोन में क्या कहते हैं कि भाई मान लीजिए कि ये मेरा एक डिमांड एरिया है, तो मैं ये पूरा की पूरा एरिया एक एक लेवल नहीं, जैसे यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे एक लाइन मैंने प्लॉट कर दी। अब ये एक लाइन प्लॉट करने से क्या है कि ये जो प्राइस है, जैसे मान लीजिए इट इज 21,190, अगर ये प्राइस आया तभी मैं ट्रेड करूंगा और नहीं आया तो मैं ट्रेड नहीं करूंगा। लेकिन कई बार होता क्या है कि प्राइस क्या है बिल्कुल पिन पॉइंट एक्यूरेटली टच नहीं करता और नहीं करेगा, ऑलराइट। अगर हम ये मान लें कि भाई जो मैंने ट्रेड यहाँ पे रखा उसी प्राइस के पास मुझे एंट्री मिल जाए, तो ये होना थोड़ा सा असंभव है। और इसके लिए ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वाला जो कॉन्सेप्ट है यही आगे चल के इसको demand zone, supply zone, you know support area, you know resistance area, buying area, selling area, overbought area, oversold area, ये सारे के सारे जो नामकरण और जो जो कॉन्सेप्ट नए निकले हैं, मैं समझता हूँ उसका जड़, उसकी जो रूट है वो सिर्फ और सिर्फ zig zag है। अब zig zag में अगर आपने मास्टरी हासिल करी तो this is I would say your first step, alright. इसके बाद आपको एक बहुत ही बड़ी आपकी दुनिया या अपॉर्चुनिटी आपके लिए ओपन यहाँ पे हो सकती है। तो यहाँ पे what I am suggest, suggesting is कि इनिशियल लेवल पे you know use the zigzag for purpose की जो भी आप एंट्री या जो भी आप ट्रेड लेना चाहते हो पहले उसको zig zag से वेरीफाई करो कि मान लीजिए कि मैं यहाँ पे बाई करने के बारे में सोच रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल, तो zig zag क्या बोल रहा है कि भाई अरे ये तो आपके प्रीवियस लेवल के नीचे है, यहाँ पे तो आप बाई कर नहीं सकते, wait for a minute, alright. In fact ये जो इंडिकेटर है ये आपको और एक चीज में मदद कर सकता है and that is understanding the trend, alright. अगर ट्रेंड, देखो ट्रेंड की एक साधारण परिभाषा क्या है कि अगर मेरा कोई स्टॉक अप ट्रेंड में है तो उसके अंदर प्राइस फॉर्मेशन कैसा होगा, हायर हाई, ऑलराइट। अगर ये मेरा हाई है तो उसका अगला जो हाई है वो ऊपर होगा, जिसे हायर हाई कहते हैं। फिर जो अगला हाई होगा वो और ऊपर होगा। अगर ये मेरा लो है तो इससे मेरा जो लो है वो ऊपर होगा, which is called a higher low. अगला जो लो है वो और ऊपर होगा, which is again called a higher low. तो नए नए हाई बनना और नए नए लो बनना, ऑलराइट, इसको कहते हैं higher high and higher low formation. तो अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखोगे, ऑलराइट, तो यहाँ पे let me just try to help you with this. देखो यहाँ पे इस जगह पे ये लो बना, फिर यहाँ पे लोअर लो बना, ऑलराइट। फिर यहाँ पे क्या हुआ कि ये हाई को ब्रेक करके यहाँ पे गया, फिर ये जो लो बना ये लोअर लो आपका नहीं बना, यहाँ से नीचे गया और ये आपका लो बना, फिर आपका लोअर लो का फॉर्मेशन नहीं चला। तो आप यहाँ से स्विंग को आप समझ सकते हो। जैसे मान लीजिए अगर मैं इसे लो कंसिडर करता हूँ, ऑलराइट, एंड अगर मैं इसे हाई कंसिडर करता हूँ तो can I say that it is my higher low, alright, can I call this as my higher high, alright. अब ये जो है ना, ये यहाँ पे ये ब्रेक हो गया, ऑलराइट। अब ये ब्रेक होने से क्या हो गया, ये मेरा हाई बन गया और ये मेरा लो बन गया। अब ये मेरा क्या बना, ये मेरा बना लोअर हाई और ये मेरा क्या बना, हायर लो, ऑलराइट। अब आपको समझ में आया कि जो स्टॉक का चार्ट है, ऑलराइट, अगर ये नीचे जाता है ऐसे तो इसे कहते हैं लोअर लो फॉर्मेशन, यानी ट्रेंड मेरा बेरिश है। अगर मेरा जो स्टॉक है ये हायर हाई हायर लो बना रहा है, इसका मतलब ट्रेंड मेरा बुलिश है। लेकिन पर्टिकुलरली इस सिनेरियो में क्या हुआ कि जो आपके हाई है ये आपके लोअर बनते गए और जो आपके लो है वो हायर बनते गए, और इस तरीके से यहाँ पे एक आपका सिमेट्रिकल ट्रायंगल का जन्म हुआ। किसका जन्म हुआ? Symmetrical triangle. तो अब आपको समझ में आया कि ये जो zigzag indicator है ना ही सिर्फ आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको बताता है, इनफैक्ट ये आपको ये भी बताएगा कि कौन सा प्राइस का पैटर्न आपके चार्ट के अंदर फॉर्म हो रहा है। अगर आप कुछ पैटर्न्स के बारे में जानते हो जैसे ascending triangle, descending triangle, symmetrical triangle, फिर आपके rising channel, falling channel, wedge pattern के बारे में आप जानते होंगे, आप हेड एंड शोल्डर के बारे में जानते होंगे। ये सारे जो पैटर्न है, कई बार होता क्या है कि जिस टाइम frame में हम देखते हैं वो टाइम frame ट्रिकी हो जाता है, एंड बिकॉज वो टाइम frame ट्रिकी हो जाता है तो फिर उसके बाद हम ट्रेड लेने में थोड़ा सा हमें कंफ्यूजन महसूस होता है, हमारा कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। इन दैट सिनेरियो ये जो zigzag indicator है ये आपकी मदद कर सकता है। तो यहाँ पे आई वुड से किसी भी एक स्टॉक में, अब देखो मैं इतने सारे लेक्चर्स मैंने यूट्यूब में किए, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं कुछ समय से तो आपको एक चीज़ समझ में आएगा कि मैं हमेशा ये कहता हूँ कि देखो जिस तरीके से हम कपड़े बदलते हैं, दिन में दो तीन बार हम कपड़े बदलते हैं, उस तरीके से स्टॉक को बदला नहीं जाता, ऑलराइट। तो स्क्रिप्ट सिलेक्शन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपका। जैसे इस इमारत के अंदर मैं बैठा हूँ, ये इमारत खड़ी इसके लिए है क्योंकि इसकी जो नींव है वो मजबूत है। तो अगर stock market में आपको अपनी नींव मजबूत करनी है तो स्टॉक सिलेक्शन, स्क्रिप्ट सिलेक्शन के ऊपर बहुत मेहनत करिए। एक बार आपने, अच्छा आपको जो भी स्टॉक जैसे भी अच्छा लगे, ऑलराइट, आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हो, आप पोजिशनल करना चाहते हो, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, आप जो करना चाहते हो बेस्ड ऑन दैट पचास स्टॉक देखो, आप लिखो, हर एक स्टॉक के नोट्स बनाओ कि इसके स्विंग बने बन, बड़े बनते हैं, इसके स्विंग छोटे बनते हैं, अनवांटेड प्राइस एक्शन बड़ा आता है, इसमें अनवांटेड प्राइस एक्शन छोटा आता है। जैसे आपको अगर मैं अपनी बात बताऊं तो मैं अदानी के किसी भी स्टॉक के अंदर मैं ट्रेड नहीं करता, राइट। क्यों? क्योंकि ये जो बड़ी कैंडल, जो स्पाइक वाली जो कैंडल बनती है ना, इससे थोड़ा सा मुझे डर लगता है, ऑनेस्टली आई एम सेइंग। तो मैं देखता हूँ कि अगर इस स्टॉक के अंदर चाहे कोई भी रीजन हो, हिडन बग हो या ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये बड़े जो कैंडल बनती है इससे अल्टीमेटली मेरे फाइनेंशियल लॉस होने के चांसेस है। तो मैं क्या करता हूँ कि जिस गली में जाना नहीं उसका पता पूछना नहीं। अब जब मैं जानता हूँ कि इस स्टॉक के अंदर कभी भी you know इस तरीके के वाइल्ड कैंडल बन सकते हैं तो उस स्टॉक के अंदर मैं ट्रेड नहीं करता। एट द सेम टाइम अगर मैं आपको और एक मैं स्टॉक बताऊं विच इज रिलायंस। रिलायंस का एक आई वुड से मैंने रिलायंस के ऊपर बहुत रिसर्च किया और रिलायंस का मैंने ये देखा कि अगर ये स्टॉक एक रेंज में आ गया ना तो इस दुनिया की कोई ताकत उसको हिला नहीं सकती। मतलब अगर इसने एक कंसोलिडेशन के अंदर आ गया, मल्टी ईयर, कई सालों तक, पाँच पाँच सालों तक, दस दस सालों तक की रेंज के अंदर ये रहता है। और अगर स्टॉक रेंज के अंदर बैठ गया ना, जैसे आपने देखा होगा कि गर्मियों के समय पे अगर छोटा सा कहीं you know पानी भरा हुआ है, अगर वहां पे भैंस बैठ गई तो आप उसको कितनी भी लाठी मारो, डंडे मारो, वो उठेगी नहीं। बिल्कुल इस तरीके से रिलायंस एक ऐसा स्टॉक है कि अगर वो मल्टी रेंज में बैठ गया तो आप उसको हिला नहीं पाओगे। And for that reason let me just try to take you to a Reliance. Alright, Reliance Industries को हम यहाँ पे देखते हैं और जो मैं कह रहा हूँ उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। देखो रिलायंस इंडस्ट्रीज आप सबको लग रहा होगा कि यार ये तो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, but ultimately as you can see this कि ये आपके जो zigzag हैं, इसके जो हाई है ये ऑलमोस्ट सारे के सारे एक ही लेवल के आसपास हैं। ऑलराइट, इनफैक्ट एंड लो भी जितने zigzag के जितने भी आपको लो दिख रहे हैं ना, सारे के सारे लो की मैं बात कर रहा हूँ, ये सारे के सारे जो लो हैं वो एक ही रेंज के अंदर है। तो आप zigzag का इस्तेमाल कर सकते हो फॉर आइडेंटिफाइंग के whether my stock is in a multi year consolidation और right now the stock is trendy. ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे जान सकते हो, सीख सकते हो, समझ सकते हो। अब नवीन दास जी यहाँ पे लिखते हैं, सर एक बार आपने बताया था कि स्विंग आइडेंटिफाई करने के लिए zigzag लगाना होता है एंड आप वहाँ पे लगा रहे हैं। Naveen Das ji take my thumbs up. देखो ऑनेस्टली मैं बताऊँ, you know zigzag indicator can help you in many ways. Alright, अगर आप इसका इस्तेमाल करोगे genuinely it is very very much helpful. And मैं तो कहता हूँ एक चीज़ में इसका बहुत इस्तेमाल होता है। टीवी वाले कहते हैं ना कि ये स्टॉक बाई करो, बाई करो, बाई करो और आज भाग जाएगा, भाग जाएगा, भाग जाएगा। तो आपको देखना चाहिए, मान लीजिए that my price is trading at this area, alright, and यहाँ पे मुझे टीवी वाले कहते हैं कि इसको बाई करो, या कोई भी कहता है, मान लीजिए कोई भी व्यक्ति या किसी भी व्यक्ति के ऊपर या किसी भी I would say I would say आपके जो एडवाइज़र हैं उन्होंने कहा कि भाई इस स्टॉक को इस लेवल पे बाई करो, तो आप खुद वेरीफाई कर सकते हो ना कि भाई यहाँ पे देखो ये हाई था, ये लो था, ये लोअर हाई मेरा बना, ये लोअर लो बना, अगेन लोअर हाई बना, लोअर लो बना, तो ब्रेकआउट तो यहाँ पे आया था। अब ये मेरा जो प्राइस है ये मान लीजिए 2390 है और ये मुझे बाई करने को कह रहे हैं 2521 के पास, तो प्राइस तो ऑलरेडी परफॉर्म कर चुका है। Alright, and when your stock is already perform तो आप वहाँ पे बाई कर सकते हैं क्या? नहीं। ऑलराइट, कुछ बेसिक चीज़ें जो है वो आपको याद रखनी चाहिए, आपको भूलना नहीं चाहिए, और वो ये है दैट stock market के अंदर मेरा एक नियम है, ये मैंने नियम मैंने खुद ने बनाया है, आई एम डैम श्योर कि आप इसको भी समझेंगे। एक मेरा नियम क्या है कि stock market में जब भी मैं कोई भी मैं पोजीशन बनाना चाहता हूँ बाई या सेल, ऑलराइट, अब ये जो पोजीशन है चाहे ये मोमेंटम ट्रेंड हो, चाहे ये शॉर्ट टर्म ट्रेंड हो या चाहे ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरा हमेशा कुछ एक बेसिक चीज़ होता है कि सबसे पहले मुझे चाहिए S P R. S P R यानी क्या? Starting point of rally. Now what is the starting point of rally?
या तो मेरा जो स्टॉक है या तो मुझे ये सपोर्ट के पास चाहिए, ऑलराइट, या तो ये जो स्टॉक है ये मुझे ब्रेकआउट दे, अदरवाइज या तो जो मेरा स्टॉक है या तो ये रेजिस्टेंस के पास हो या तो मुझे ये ब्रेकडाउन दे। अब यही सिनेरियो होंगे तभी मैं ट्रेड करूंगा, अदरवाइज मैं नहीं करूंगा। अगर मेरा जो स्टॉक है वो सपोर्ट के पास या ब्रेकआउट के पास होगा तो मैं उसमें सिर्फ और सिर्फ बाई के ट्रेड लूंगा। अगर जो मेरा स्टॉक है ये रेजिस्टेंस के पास या ब्रेकडाउन अगर ये अटेम्प्ट कर रहा है तो यहाँ पे मैं सेल की पोजीशन बनाऊंगा, इसके अलावा मैं कोई पोजीशन में नहीं बनाऊंगा। कोई स्टॉक जो ऑलरेडी चल चुका हो तो उसके अंदर तो मैं पोजीशन बनाने के लिए मैं बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं हूँ। ऑलराइट, मुझे क्या चाहिए, मुझे एक फ्रेश ब्रेकआउट चाहिए। अब ये फ्रेश ब्रेकआउट भी मुझे क्या चाहिए, एसपीआर वाला चाहिए, एक बड़ा स्विंग मुझे बने, एक बड़ा प्रॉफिट मुझे हो, इसी तरीके का ट्रेड मैं लेता हूँ। जब भी मैं ट्रेड लेता हूँ तो मेरा इंटेंशन ये होता है, ऑलराइट, जैसे आ, मेरी एक strategy है, आ, उस strategy का नाम है विच इज गॉड 3.0। अब इस strategy के अंदर मेरा यहाँ पे एक सिंपल पर्पस है, वही ट्रेड लेना है कि जिसमें 6 से लेके 10% के बीच का प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी हो। अगर कोई ट्रेड मुझे 6 से 10% नहीं दे सकता तो उस ट्रेड के अंदर मैं जाऊंगा नहीं। अब 6% क्या, 6% is the difference between the entry price and entry and exit price, मेरे प्रॉफिट का नहीं। अब जैसे मान लीजिए कि भाई nifty के अंदर मैंने लगा दिया कितना, 1,20,000, ऑलराइट। अब 1,20,000 पे अगर मान लीजिए मुझे 6% कमाना है तो that value would be different, and अगर 6% मुझे मेरे एंट्री प्राइस पे कमाना है तो that would be different. I hope इसको आप अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। तो स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ रैली अगर आप किसी भी स्टॉक में आप आइडेंटिफाई करने की हम कोशिश कर रहे हैं तो all you need to do is you need to wait for a perfect entry, perfect exit, और वो आप कर सकते हैं with the help of zigzag, क्योंकि ये आपको बताता है आपके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल। ऑलराइट, <clears throat> देखो सबसे पहले ये जो सेशन है ये स्कैल्पिंग का है नहीं, ऑलराइट। दूसरा, मैं स्कैल्पिंग ना मैं करता हूँ ना मैं सिखाता हूँ, तो अननेसेसरी अगर आप कोई सवाल पूछोगे तो मुझे नहीं लगता कि मैं आपकी उसकी मैं हेल्प कर पाऊंगा। ऑलराइट, और uh, कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं जैसे आई ऑलवेज प्रेफर कि आपको कुछ स्टॉक में ट्रेड नहीं करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि ये जो स्टॉक है Reliance Industries, it is very beautiful stock, लेकिन इस स्टॉक में क्योंकि ये जो स्टॉक है ये आपकी एक रेंज के अंदर है, ऑलराइट, और ये रेंज भी अगर आप देखोगे तो ये रेंज आपकी कितनी है, चलो नीचे से ऊपर अगर हम इसको प्राइस लगा के देखें तो ये जो मेरी रेंज यहाँ पे बन रही है इट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 26% का रेंज। ऑलराइट, अब देखो स्विंग का ये सीधा सा नियम है कि जो भी आपका पोटेंशियल, आपकी जो रेंज है उसका आपका जो टारगेट है वो उसके 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी अगर मैं रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में ट्रेड करना चाहता हूँ तो मेरा जो टारगेट है वो 13% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखो मैं मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे बाई किया, मेरा टारगेट यहाँ पे है, आज मार्केट यहाँ पे क्लोज हुआ और कल सीधा गैप अप खुला इस जगह पे, तो मेरा यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ गया, that is a different thing. लेकिन प्रैक्टिकल सिनेरियो में जो आपके स्विंग के जो साइज होते हैं उससे ज़्यादा आप उम्मीद नहीं कर सकते। एंड ये सेम चीज़ जो मैं कह रहा हूँ ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अंदर भी तो हमने यही देखा, what we have learn in the Fibonacci retracement कि कोई भी स्टॉक जब भी आपका काउंटर ट्रेंड देगा, जब भी उसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग आएगा, जब भी आपके यू नो स्टॉक के अंदर एक रिवर्सल आएगा तो मेजर आपका रिवर्सल या 50% तक अगर रिट्रेस होता है तो उसे स्टिल ट्रेंड ट्रेडिंग कहा जाता है, उसे काउंटर ट्रेंड कहा जाता है, यानी आपका जो प्राइमरी ट्रेंड है ये आपका कंटिन्यू होगा, यही कहा जाता है। तो उस तरीके से अगर हम यहाँ पे देखें, ऑलराइट, तो nifty ने, सॉरी रिलायंस इंडस्ट्रीज ने यहाँ पे क्या किया, let me just try to plot the Fibonacci. यहाँ से यहाँ तक अगर मैंने फिबोनाची प्लॉट कर दिया, ऑलराइट, तो आई होप आप यहाँ पे इसको देख पा रहे होंगे। अ, थोड़ा सा मैं इसकी जो रेंज है वो मैं बढ़ा दूँ जिससे आपको क्लैरिटी हो। ऑलराइट, अब मैंने यहाँ पे क्या किया, एक सिंपल फिबोनाची लगा दिया। ऑलराइट, अब सिंपल फिबोनाची मैंने यहाँ पे लगाया और यहाँ पे लगाया, तो 50% मेरा जो रिट्रेसमेंट है वो इस जगह पे आया and you can see that उसी जगह से जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है वो फायर हुआ एंड इस जगह पे लो इसने बनाया था अप्रोक्सीमेटली 2845 एंड यहाँ पे इसने हाई बना दिया 3024 का। आप देख सकते हो कि बड़े आराम से आपको 200 पॉइंट के आसपास का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ using the two simple thing. हमने यहाँ पे क्या इस्तेमाल किया, सबसे पहले ये जो लेवल है, ऑलराइट, ये लेवल के लिए मैंने एक चीज़ यहाँ पे लगाई कि भाई इसको लो और इसको हाई इसीलिए कंसिडर करना हो क्योंकि ये जो बुल मोमेंटम आया, ऑलराइट, और इसकी, इसका ये जो गिरावट आई, इसने ये लो ब्रेक किया, तो मेरा एक मेजर सपोर्ट कहाँ पे था, this is my major support. एक हाईएस्ट हाई या मेरा लाइफ टाइम हाई कहाँ पे था, इस जगह पे था। तो मैंने ये दो लेवल को मैंने प्लॉट किया तो मेरा काम हो गया। अब ये दो लेवल मुझे मिले कैसे, ये zig zag ने दिए। ऑलराइट, अब आप देख सकते हो कि इसके पहले तो zig zag ने कोई लेवल दिया ही नहीं है, इस ये वाला लेवल है। अब आप बोलोगे कि ये वाला लेवल और ये वाला लेवल ये मैं लगा दूँ zig zag के लिए और, अ, सॉरी फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लिए, तो वो तो होने ही नहीं वाला। क्यों? क्योंकि ये लेवल आप तब लगा सकते हो जब यहाँ पे आपका मेजर जो सपोर्ट है वो आपका ब्रेक हो जाए। <clears throat> तो zig zag आपको ये भी बताएगा कि if you are using the multiple indicators like your Fibonacci, तो कहाँ पे आपको लगाना है फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल्स, वो भी आपको zig zag से पता चल सकता है। ऑलराइट, सो फार मैंने आपको जो भी बताया इसके अंदर अगर आपकी कोई भी क्वेरी है you can ask your query in a comment section, और मैं सारे आपके कमेंट्स में रीड कर ही रहा हूँ। Thank you so much for all of you to join and understand about this zigzag. अच्छा, zig zag के बारे में और एक चीज़ मैं बता दूँ। ऑलराइट, सबसे पहले इसको, इस इंडिकेटर को कहा जाता है it is a lagging indicator. Alright, और दूसरा याद रखिए, ये आपको कोई नहीं बताएगा, इस इंडिकेटर को कहा जाता है अ फेक इंडिकेटर। इसको फेक इंडिकेटर भी कहते हैं। अब आप बोलोगे सर ये फेक इंडिकेटर ये क्या हो गया, तो देखो फेक इंडिकेटर इसके लिए बोलते हैं क्योंकि ये जो लेवल है यहाँ पे ये प्लॉट हो गया। अब ये प्लॉट कब होगा, जब आपका जो प्राइस है ना वो थोड़ा सा यहाँ पे जाएगा। मान लीजिए इस ये वाली जो कैंडल बन रही थी ना उस जगह पे इसने ये लो बनाया। अब ऑल ऑफ सडन अगर यहाँ से एक नया लो अगर ऐसे बन गया ना तो ये जो लाइन है ये लाइन ही गायब हो जाएगी।
ये लाइन पूरी गायब ही हो जाएगी। इसको आप उसको देखो, कोई इसको रीपेंटिंग नाम बोलेगा, कोई इसको फेक बोलेगा, कोई इसे डायनामिक बोलेगा, बट हकीकत ये है कि ये वाला जो लेवल है, ऑलराइट, अगर ये लेवल इमीडिएटली अगले कुछ कैंडल्स में प्लॉट होने के बाद अगर ये वायलेट होता है तो ये वाला जो लेवल है ये निकल जाएगा, ऑलराइट। और ये निकलेगा कब? अगर मान लीजिए कि ऊपर कोई यहाँ पे बड़ी कैंडल नहीं है और धड़ाम से गिरी तो ये निकल जाएगा, लेकिन मान लीजिए करंट सिनेरियो में ये ऊपर गया, अब यहाँ से ये रिवर्स होगा ना, इधर से ये प्राइस, ऑलराइट, तो फिर ये जो zig zag है वो ऐसे यहाँ पे बन जाएगा। तो इसीलिए zig zag जो है इसका जो मेजर यूज है that is to identify the support and resistance level. And ये आप बोलेंगे कि सर अगर ये फेक है तो इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस को कंसिडर कैसे करें? आप फिर भी कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते? अगर मान लीजिए कि मेरा जो प्राइस है यहाँ से ये नीचे गिरता है, ऑलराइट, तो वन मिनट, अगर मेरा जो प्राइस है ऊपर से अगर ये नीचे गिरता है, again I would say this is a beautiful entry. इस जगह पे आप शॉर्ट सेलिंग की एंट्री ले सकते हो, nothing wrong in that, alright. तो ट्रेड लेने के लिए, एंट्री लेने के लिए, अपने ट्रेड में परफेक्शन हासिल करने के लिए this is one of the best I would say indicator. तो सो फार अभी हमने इस सेशन के अंदर हमने क्या देखा, मैंने आपको zigzag की बेसिक इन्फॉर्मेशन मैंने दी, मैंने इसका परफॉर्मेंस सिग्निफिकेंस मैंने बताया, मैंने प्राइस को स्मूथ कैसे करना ये बताया। अच्छा, अगर आप कोई स्टॉक देखोगे ना, जैसे एक स्टॉक का नाम है विच इज कॉल्ड मैरिको। अब आप देखते होंगे कि मैं मैरिको के बारे में बहुत ज़्यादा मैं डिस्कशन में कर रहा हूँ रिसेंट सेशन में, वो इसके लिए कर रहा हूँ क्योंकि ये जो स्टॉक है, ऑलराइट, ओवरऑल मुझे ये स्टॉक काफ़ी पसंद है क्योंकि बाय नेचर ये जो स्टॉक है it is coming under a growth category, alright. Already ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है, इसने ये करके बता दिया, uh, मतलब इसको, इस स्टॉक को कोई सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है आपकी और मेरी। किसी समय पे दो रुपये चालीस पैसे का ये जो स्टॉक था, आज सारे कॉर्पोरेट एक्शन होने के बाद it is trading at four ninety seven point two zero, तो it is already a multi bagger. हाँ, आप ये कह सकते हो कि भाई इसका सी ए जी आर जो है ना वो ऐसा नहीं है, सी ए जी आर के ऊपर हम डिबेट किसी और दिन करेंगे, but the stock right now it is a multi bagger stock, alright. अब अगर आपने ये मल्टी बैगर स्टॉक ये वो देख के ट्रेड कर लिया तो आप यहाँ पे हो जाओगे फेल, ऑलराइट। क्यों? क्योंकि if you again consider this stock तो आपको पता चलेगा कि zig zag ने इसको हाई यहाँ पे बोला, zig zag ने इसको यहाँ पे लो बोला, यहाँ पे इसको लोअर हाई बताया, यहाँ पे इसको सेम लो बताया, यहाँ पे इसको हायर लो बताया। ये सारी चीज़ें एक ही तरफ इशारा कर रही है that right now my stock is in a crystal clear consolidation. <clears throat> ये जो स्टॉक है ये कंसोलिडेशन में है। और अगर आपका जो कंसोलिडेशन है, जैसे ये वाला कंसोलिडेशन ये चल रहा है कहाँ से, ये 2021 से चल रहा है, तो इसीलिए इसे कहते हैं मल्टी ईयर का कंसोलिडेशन। इसे क्या कहते हैं? मल्टी ईयर का कंसोलिडेशन। अच्छा, ये मुझे कैसे पता चला? अब यहाँ पे मैंने क्या किया, सिंपली मैंने एक और दस का यहाँ पे zig zag यूज़ किया। मैंने क्या यूज़ किया, एक और दस का zig zag. एंड यहाँ पे मैंने सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने ये की कि मैंने इसका जो टाइम फ्रेम कर दिया ना, वो टाइम फ्रेम मैंने यहाँ पे मंथली वाला कर दिया, ऑलराइट। अब आप आपको यहाँ पे याद रखना चाहिए दैट मान लीजिए कि आज छुट्टी वाला दिन है, रविवार का दिन है, या आप रिकॉर्डिंग इसका किस दिन देख रहे हो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर आप इस सेशन को देखने के बाद आपके मन में एक एकदम यू नो एक एक्साइटमेंट अगर आपकी जगती है कि नहीं है चलो अब मुझे सिर्फ पाँच स्टॉक चाहिए और ये पाँच स्टॉक के अंदर मैं बेहतरीन पैसे में कमा के रखूंगा, तो if you are looking for a script selection, alright, मेरा एक मंत्र है, एक स्टॉक एक strategy एक लाइफ एक कैपिटल। ऑलराइट, सिंपल, एक स्टॉक एक strategy. जैसे मैरिको के अंदर मेरी एक strategy चलती है, ऑलराइट, वो जो strategy है वो इतनी मेहनत करके बनाई और अब हमने क्या देखा कि भाई मैरिको में वो strategy लगा दी, अब छोड़ दिया, अब इसके ऊपर बार बार दिमाग का दही नहीं करना। ऑलराइट, एंड जब strategy रन कर रही है, strategy को लगा के छोड़ दिया, इसका मतलब क्या है, ALGO लगा के छोड़ दिया। So we are in a stock market not for the purpose of you know taking entry and exit, we are here in the stock market to make a stock as an asset. अब मान लीजिए एक स्टॉक मैंने सिलेक्ट कर लिया, एक strategy मैंने बना ली, टेस्ट कर ली, बैक टेस्ट कर लिया, पे, पेपर ट्रेड कर लिया, पायलट प्रोजेक्ट रन कर लिया, अब मैं इसको स्केल कर रहा हूँ। अब मैंने इसको लगा दिया ALGO, तो can I say that it is my pure passive strategy, passive income? अब ना मुझे मेहनत करनी है क्योंकि स्टॉक के अंदर मैंने strategy लगा दी, टाइम टेस्टेड strategy है, अब मुझे यहाँ पे कोई चिंता है नहीं। ALGO मेरा रन कर रहा है तो मुझे एंट्री exit भी लेना मुझे यहाँ पे नहीं है, मेरा मेरी जो strategy है ALGO के जरिए ऑटोमेटिक ट्रेड करेगा। तो इस तरीके से you know we are using the stock market not for the purpose of entry and exit, we are using the stock market for the purpose to make each and every stock as an asset. हर एक स्टॉक हमारे लिए एक एसेट है। जैसे मान लीजिए कि मैंने दस घर ले लिए और दस घर को मैंने रेंट पे लगा दिया, तो रेंट की इनकम मेरी क्या है, ये एक मेरी रिकरिंग इनकम है, it is my passive income, income from investment, income from you know recurring income, passive income, wealth creation, आप इसे जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं। The same thing we are doing in a stock market. And मैं भी चाहता हूँ if you want to make big money, alright, तो सबसे पहले आपका स्क्रिप्ट सिलेक्शन है ना बहुत ही परफेक्ट होना चाहिए। एंट्री exit सारी बाद में, कौन से टाइम पे एंट्री लूँ, कौन से टाइम पे exit, ये सारी की सारी चीज़ बाद में आती है, अभी नहीं आती। जैसे अगर मान लीजिए ये स्टॉक, इसी स्टॉक के ऊपर हम डिस्कशन करते हैं, स्टॉक का नाम है मैरिको। मैरिको के अंदर अभी हमने क्या किया कि हमने मंथली का टाइम frame लगा दिया और मंथली के टाइम frame पे मुझे पता चलता है कि भाई ये जो लेवल है ना भाई साहब, ये लेवल तो बहुत गजब का है। अब देखो ध्यान से, मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने एक लाइन खींचने की बजाय मैंने यहाँ पे दो लाइन ऐसे खींच दिया। अब ये मेरा क्या हो गया, डिमांड जोन। ये मेरा क्या बन गया, डिमांड जोन। तो अगर आप कोई भी Paid Course ले रहे हो जो आपको डिमांड जोन सप्लाई जोन बता रहा है, उसके अंदर देखो उसका कोर्स सही गलत उसके ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं कर रहा, बस मैं इतना कह रहा हूँ कि कोई भी अगर आप ये strategy सीख रहे हो जैसे डिमांड जोन सप्लाई जोन फलाना ढिमका, तो उसमें उसका जो बेस है, उसका जो रूट है, उसकी जो जड़ें हैं वो zigzag से ही निकलती हैं। एंड zigzag जो क्या है, zigzag it is only a you know pictorial form of a price action.
तो अगर आप zigzag का अगर आप एनालिसिस कर रहे हो तो आप by default without you know any hesitation I can say कि आप प्राइस एक्शन एनालिसिस ही कर रहे हो, आप कुछ अलग नहीं कर रहे हो आप, क्योंकि ये जो इंडिकेटर है ये प्राइस के स्पाइक्स ही बताता है और कुछ बताता ही नहीं है। तो प्राइस के spike is also a price action analysis only. तो कान को ऐसा पकड़ो तो भी आपने कान पकड़े, मैं कान को ऐसा पकड़ूं तो भी आपने कान पकड़े। तो सीधा अगर आपको सीधा कान पकड़ना आता है तो सीधा पकड़ो, नहीं आता तो उल्टा पकड़ो। अल्टीमेटली हमारा पर्पस सॉल्व होना चाहिए, that is very very important. Alright, I am very happy for all the comments which you are writing. Close to nature वाले भाई साहब बोलते हैं very helpful, great, thank you. अब मुझे ये बताइए कि zigzag में आपको कौन सी चीज़ें अच्छी लगी। I need all of you to please help me in a comment section कि ये जो zigzag अभी हम देख रहे हैं इसमें आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगी। अब देखो मैं आपको साथ साथ में और एक चीज़ में आपको मदद कर रहा हूँ। अब zigzag अपने आप में इतना प्यारा, इतना ब्यूटीफुल टूल है कि आप इसको मतलब यूज़ करना चाहो ना तो आप इसको क्या नहीं कर सकते। तो let me just write a best for, alright, so let's say price action analysis, इसके लिए it is one of the best, मतलब without any doubt I can say कि अगर आप प्राइस एक्शन एनालिसिस करते हो तो zigzag की आपके चार्ट में होना ही चाहिए, alright, unless and until you are a pro trader. अगर आप प्रो ट्रेडर है तो इसको छोड़ दीजिए। फिर उसके बाद आप यहाँ पे मल्टी time frame analysis करते हैं, ऑलराइट, तो उसके लिए भी बेस्ट है। अगर आपको किसी भी स्टॉक का ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है उसके लिए भी बेस्ट है। अभी हमने देखा ना मैरिको, हमने यहाँ पे क्या देखा, मंथली के time frame के अंदर मैंने मैरिको देखा और ये जो मैरिको यहाँ पे इस तरीके से चल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है आपका मल्टी ईयर का कंसोलिडेशन। तो अगर आपको किसी भी स्टॉक में आइडेंटिफाई करना है ट्रेंड और कंसोलिडेशन तो this is one of that best indicator. Consolidation के लिए, पैटर्न के लिए तो ये it is one of the best indicator. जैसे पैटर्न, कौन से पैटर्न, चार्ट पैटर्न, ऑलराइट, तो चार्ट पैटर्न के लिए भी this is one of the best tool, I I would say yes definitely it is the best tool, without fail I can say this is the best tool. आप इसका इस्तेमाल डेफिनेटली कर सकते हैं। फिर इसका इस्तेमाल और एक चीज़ के लिए, जैसे हमने क्या देखा, डिमांड एंड सप्लाई, ऑलराइट, तो डिमांड एंड सप्लाई जोन जो है आप इसे बना सकते हो। अब मैंने यहाँ पे ये मैरिको में क्या किया, मैंने मैरिको के अंदर एक सिंपल चीज़ किया कि मैंने ये कैंडल का लो लिया और इसका यहाँ पे बॉडी ले लिया। अब जब मैंने यहाँ पे सॉरी विक ले लिया, इस तरीके से मैंने प्लॉट किया तो मुझे क्या पता चला कि भाई यहाँ पे तो एक जोन बन रहा है। अब जोन बन रहा है, ये जो स्टॉक है इसका लाइफ टाइम हाई क्या है, 607। अभी ट्रेड कहाँ पे कर रहा है, 497। ऑलरेडी ये जो स्टॉक है ये कितना डेप्रिशिएट यहाँ पे हो गया, चलो यहाँ पे एक सिंपल कैलकुलेशन करके देखते हैं। ऑलरेडी स्टॉक है 18% डेप्रिशिएट कर दिया। ये जो बॉटम के पास आएगा ये बॉटम क्या है, 25%। तो बाय नेचर देखो I am a fan of one of that strategy जहाँ पे मेरे जो कान है ये दोनों कान ऐसे खड़े हो जाते हैं जब भी कोई स्टॉक कोई भी इन द सेंस कोई भी ग्रोथ वाला स्टॉक, ऑलराइट, एरा गहरा ना तू गहरा नहीं, कोई भी ग्रोथ वाला स्टॉक, कोई भी मल्टी बैगर स्टॉक या कोई भी ऐसा स्टॉक जो आपके सी ए जी आर को यू नो जेन्युइनली फॉलो करता है। अगर ये स्टॉक अपने लाइफ टाइम हाई से, लाइफ टाइम हाई से जैसे ही ये 20 से लेके 25% गिर जाए तो मेरे यहाँ पे कान खड़े हो जाते हैं, बिकॉज ये it is a time tested proven formula not in India but across the world कि जब भी कोई अच्छा stock, I am talking about अच्छा स्टॉक जो ग्रोथ ओरिएंटेड हो, जो मल्टी बैगर ऑलरेडी हो, मल्टी बैगर यानी 10 20 30 साल का जिसका चार्ट आपके सामने दिख रहा हो, ऑलराइट, जैसे जोमेटो जैसा नहीं, जोमेटो का चार्ट तो आपको कुछ महीनों का दिखेगा या एक या दो साल का दिखेगा, ऐसे नहीं। जैसे मैरिको, ये 2000 के साल से आपको दिखेगा। अगर आप रिलायंस का स्टॉक का चार्ट देखोगे तो ये 2000 के साल से दिखेगा। तो जिसका चार्ट आपको दिख रहा है, आपके सामने दिखना चाहिए। तो ऐसा स्टॉक जो ग्रोथ ओरिएंटेड हो, ऐसा स्टॉक जो यू नो मल्टी बैगर हो, लार्ज कैप, ये मेरा प्रेफरेंस होता है, आपको रखना है रख लीजिए। ऐसा स्टॉक जो सी ए जी आर को फॉलो करता हो, ऑलराइट, एंड अगर ऐसे स्टॉक लाइफ टाइम हाई से 20-25% गिर जाता है तो फिर मैं वहाँ पे ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता हूँ that where is the major support, alright. अब जब जहाँ पे अगर अच्छा सपोर्ट मिल गया इस पर्टिकुलर केस के अंदर, I would say 455, this is the major support, alright. तो जब ये 455 रुपीस के आसपास ही आ जाएगा तो डेफिनेटली यहाँ पे एक ऐसी अपॉर्चुनिटी बनेगी which opportunity can say like a multi year opportunity. कुछ स्टॉक में कुछ अपॉर्चुनिटी सालों में कई बार नहीं, सालों कई सालों में एक बार या दो बार आपको मिलती है पूरे सालों में, उसमें से ये वाली अपॉर्चुनिटी है। मैंने अभी आपको एक रिलायंस का एग्जांपल बताया, मैंने अभी आपको मैरिको का एग्जांपल बताया। अगर इसी मैरिको के डेली टाइम फ्रेम में आप जाओगे ना तो आपको समझ में आएगा कि भाई ओवरऑल जो स्टॉक है ये तो डाउन है। जैसे यहाँ पे आप देखोगे ये zigzag के हाई के ऊपर कभी भी ये सर्वाइव कर नहीं पाया, तो आपको समझना चाहिए कि ये जो हाई यहाँ पे बन रही है it is not reliable, it is not useful. तो फेक ब्रेकआउट, फेक ब्रेकडाउन को अगर आप आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए भी zigzag का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, alright. And one of the best indicator you can use with a zigzag for a confirmation, alright, और वो है आपका वॉल्यूम, ऑलराइट। अब वॉल्यूम अगर आप यहाँ पे देखोगे, वॉल्यूम कैसे देखना है, जैसे मान लीजिए मैरिको का चार्ट है, ऑलराइट, यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। अब देखो अगर यहाँ पे वॉल्यूम अगर एकदम आ जाता है ना तो फिर ये ब्रेकआउट रिलायबल है, अगर वॉल्यूम नहीं तो फिर ये रिलायबल नहीं। अब ये कैसे पता करें, सिंपल है भाई साहब, वॉल्यूम लगा दो, ऑलराइट। ऐसे यहाँ पे वॉल्यूम लगा दिया मैंने, जस्ट लुक एट दिस। अब देखो यहाँ पे this is my resistance area, alright. अब इस जगह पे देखो क्या यहाँ पे वॉल्यूम आपको दिख रहा है, ये जो ग्रीन कैंडल, क्या वॉल्यूम दिख रहा है? नो, वॉल्यूम नहीं है। फिर यहाँ पे ये ग्रीन कैंडल देखो इस जगह पे, क्या आपको वॉल्यूम दिख रहा है? नहीं है। अब जब ब्रेकआउट देखो प्राइस क्या कर रहा है, प्राइस आपको एक ब्रेकआउट यहाँ पे अटेम्प्ट आपका कर रहा है, ऑलराइट। प्राइस क्या अटेम्प्ट कर रहा है, ब्रेकआउट।
अब ब्रेकआउट यानी क्या? ब्रेकआउट यानी एक नई उम्मीद कि यहाँ से स्टॉक मेरा फायर होगा। अब नई उम्मीद यानी क्या? stock market में नई उम्मीद का मतलब होता है कि एक्यूमुलेशन, बाइंग, लेकिन एक्यूमुलेशन तो हुआ नहीं, यहाँ पे बायर्स तो आए नहीं, तो यहाँ पे सिर्फ एक फेक ब्रेकआउट का अटेम्प्ट यहाँ पे लिया गया, या किसी ने टेस्ट किया कि भाई क्या यहाँ पे बायर्स आते हैं या नहीं, तो यहाँ पे बायर्स तो नहीं आए। इनफैक्ट यहाँ पे बायर्स नहीं, छोड़ दीजिए, सेलर्स यहाँ पे आए। Just look at the sellers, alright. Red candle के वॉल्यूम देखो, रेड कैंडल के वॉल्यूम आप यहाँ पे देखो, alright. So by this way you can use this zigzag not only for the purpose of levels, not only for the purpose of trend, but trend confirmation, swing, price action के confirmation, ये सारी चीज के लिए you can use the zigzag, alright. अब देखो zigzag का इस्तेमाल आप कर सकते हो majorly for the purpose if you want to do the price action analysis, alright. Already अगर आपको प्राइस एक्शन एनालिसिस आता हो तो वेरी गुड, लेकिन एक zig zag का मैं प्रॉब्लम बता देना चाहता हूँ। zig zag का one of the biggest problem है कि आप इसका इस्तेमाल strategy को एल्गोरिदम में कोड करने के लिए नहीं कर सकते। अब बोलोगे कि सर एल्गोरिदम में क्यों नहीं कर सकते, ये तो दिख रहा है हमें, दिख रहा है सही है, लेकिन ऐसा कोई भी इंडिकेटर, कोई भी टूल जो रीपेंट होता हो, जिसके जो लेवल्स हैं, जो वैल्यूज हैं वो चेंज हो जाते हो, तो उसको आप ALGO में कोड नहीं कर सकते। अब देखो इसको सिंपल भाषा में अगर मैं समझाऊं तो ALGO में कोई strategy अगर ALGO में कोड हो रही है तो क्या, अगर कोई strategy ALGO में कोड नहीं हो रही है तो इसको सिंपल भाषा में समझिए। If any strategy which is not able to code it in the language, algo language या कंप्यूटर के लैंग्वेज में, इसका मतलब ये है कि वो जो strategy है उसके जो रिजल्ट हैं वो रिलायबल नहीं होंगे, वो डायनामिक होंगे, वो पर्सन टू पर्सन उसके रिजल्ट चेंज होंगे। जैसे सुपर ट्रेंड अगर आप सर्च करोगे ना यूट्यूब में, आपको इतने वीडियो मिलेंगे, हमारा जीवन पूरा हो जाएगा लेकिन वो वीडियो पूरे नहीं होंगे। लेकिन फिर भी हम सुपर ट्रेंड इस्तेमाल नहीं करते। क्यों? क्योंकि रिपेंट होता है। अब रिपेंट ना हो उसके लिए लोग क्या करते हैं कि उसके करंट कैंडल को छोड़ के प्रीवियस कैंडल का कंफर्मेशन लेते हैं, लेकिन उससे उसका जो नेचर है वो चेंज नहीं हो जाता। जैसे मान लीजिए हम खाना खा, अभी कुछ समय में आप लोग भी लंच करेंगे, मैं भी लंच करूंगा। अगर हमारे खाने में मान लीजिए कि लेट्स से नींबू ज़्यादा हो गया, तो हम क्या करते हैं कि भाई उसको एडजस्ट करने के लिए हम उसमें शुगर ऐड करते हैं या सॉल्ट ऐड करते हैं, बेस्ड ऑन कौन सी रेसिपी हमने बनाई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो सॉल्ट है उस वो तो वहाँ पे, सॉरी जो लेमन है वो तो ऑलरेडी वहाँ पे है। इसीलिए if any indicator which is not able to code in algo language, इसका मतलब ये है कि उसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ एनालिटिकल प्रोस्पेक्ट से करना चाहिए। ट्रेडिंग से प्रोस्पेक्ट से करोगे तो आपके जो रिजल्ट है वो डायनामिक आएंगे। इसीलिए use the zigzag for identifying the level, for finding the trend, for finding the confirmation, that's it. लेकिन अगर आपको एंट्री एग्जिट लेना है तो I recommend you to use some of the additional tool indicators और व्हाट। अब ऐसे मैं आपके साथ पांच टूल या पांच strategy में शेयर करने वाला हूँ, लेकिन आज ये पहली है। अगली जो strategy हम देखेंगे उसमें और अच्छे हम यहाँ पे कंफर्मेशंस लेने की हम कोशिश करेंगे। तो कुछ और केस स्टडी हम यहाँ पे ले लें, ऑलराइट, कुछ और स्टॉक के ऊपर हम एनालिसिस कर दें। अच्छा, एक चीज़ आप जो यहाँ पे कर सकते हो एंड आई ऑल्सो बिलीव कि आपको करनी चाहिए कि ये जो zigzag है इसको आप अलग-अलग स्टॉक, अलग-अलग स्टॉक में अलग-अलग टाइम frame में लगा के देखो, क्योंकि एक गलती क्या होती है पता है, क्योंकि मैं लंबे समय से देखो मैं डेली के टाइम frame में ही एनालिसिस कर रहा हूँ, दैट डजेंट मीन कि डेली के टाइम frame में ही करना चाहिए। If you just look at this indicator in a multi time frame तो आपकी एंट्री जो है उसमें आपको और कॉन्फिडेंस आ सकता है, आपके फेक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन में आपको और कॉन्फिडेंस यहाँ पे आ सकता है and that you must do. Alright, एक अभी हमने जोमैटो स्टॉक के बारे में हमने डिस्कशन किया, क्या ये जोमैटो के अंदर चलेगा? I would say answer is yes. अब ये जो जोमैटो है ये एक बहुत ही बढ़िया केस स्टडी है। अब कई बार हमें क्या होता है पता है कि जब स्टॉक एक बुलिश होता है ना इस तरीके से, ऑलराइट, तो फिर इसके जो ब्रेकआउट है इस ब्रेकआउट पे ट्रेड करने से डर लगता है हमको, यहाँ पे डर लगता है। क्यों? क्योंकि भाई साहब स्टॉक इतना चल चुका है, अगर मैं यहाँ पे इस ब्रेकआउट पे बाई करूंगा तो मेरा क्या हाल होगा, मेरा तो लॉस बढ़ जाएगा। तो in that scenario you can also use the zigzag. For example मान लीजिए कि भाई यहाँ पे zigzag ने आपको यहाँ पे ये हाई दिया और ये लो दिया। अब बिकॉज ये जोमैटो ये तो इक्विटी वाला स्टॉक है, डेरिवेटिव वाला है नहीं, तो आप यहाँ पे शॉर्ट सेल नहीं कर सकते, तो सेल को छोड़ दीजिए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर ये 131.75 अगर ये ब्रेक करता है तो what I will do, I will simply take a buy call, and अगर ये वाला जो लेवल है ये ब्रेक करता है which is 124.20, I will keep this as my stop loss. Alright, strategy simple है, समझ में आ गई। ये हमने कैसे निकाला, ये हमने निकाला सिंपल zigzag से। zigzag से क्यों निकाला? क्योंकि zigzag में ये जो स्टॉक है मुझे यहाँ पे constant higher high higher low, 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 non stop ये हायर हाई हायर लो बना रहा है। अब मान लीजिए ऐसा स्टॉक आपके सामने आता है कि जहां पे आप कॉन्फिडेंट हो लेकिन बड़े स्टॉप लॉस या क्विक प्राइस एक्शन से डर लगता है, तो आप सिंपली इस तरीके का इंडिकेटर यानी zigzag indicator लगा दीजिए। यहाँ पे हमने सिंपली क्या किया कि भाई 131.75 के ऊपर बाई एंड इसके नीचे 120 के नीचे सेल। तो देखते हैं कि मेरा क्या हुआ, यहाँ पे आ गया। ऑलराइट, मेरी एंट्री कंफर्म हो गई। अब एंट्री मेरी कंफर्म हो गई, मेरा स्टॉप लॉस कंफर्म हो गया। चलो ऊपर जाते हैं। अब देखो ऊपर गया, मैंने बाई किया था, कहाँ पे किया था, इस जगह पे। Alright, let me just write it here, 1 minute. तो इस जगह पे हमने किया यहाँ पे बाई। ऑलराइट, अब हमने यहाँ पे बाई कर दिया। अब ये जो स्टॉक है इसने ये लो बनाया, अब यहाँ पे और ऊपर जा रहा है, और ऊपर जा रहा है, और ऊपर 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 से देखो यहाँ पे zigzag का हाई और लो आ गया। तो सिंपली पहले जो स्टॉप लॉस हमने यहाँ पे रखा था उसको हम यहाँ पे रखेंगे। अब आप बोलोगे सर मैंने बाई किया था 131 पे, ऑलराइट, अभी इसने हाई बनाया 175, अभी मेरा जो इनिशियल स्टॉप लॉस था वो 120 था और आप यहाँ पे शिफ्ट करने की बात कर रहे हो 122, तो ये कुछ इनजस्टिस नहीं हो गया? तो your answer could be right, ये डेफिनेटली इनजस्टिस आपको लग सकता है, लेकिन यही तो प्राइस एक्शन का कॉन्सेप्ट है, ऑलराइट, क्योंकि जब ये प्राइस बड़ा स्विंग बनाएगा तो उसके जो रिवर्सल आएंगे वो भी तो बड़े आएंगे। देखो छोटे स्विंग के छोटे रिवर्सल, बड़े स्विंग के बड़े रिवर्सल। अगर आपकी कैपेसिटी नहीं है उसके हिसाब से प्राइस नहीं चलेगा। अगर मान लीजिए इतना बड़ा स्टॉप लॉस अगर मैं नहीं रख सकता बिकॉज मेरे अंदर वो जिगर नहीं है, इसका मतलब स्टॉक आपके हिसाब से नहीं चलेगा। एंड इसीलिए मैंने शुरुआत में ही कहा स्क्रिप्ट सिलेक्शन करो, क्योंकि हर एक स्टॉक का जैसे आपका एक नेचर है, ऑलराइट, किसी का नेचर शांत होगा, किसी का नेचर गुस्से वाला होगा, किसी का नेचर ओवर रिएक्टिंग वाला होगा, किसी का जो नेचर होगा वो क्विक रिएक्शन वाला होगा। तो जैसे हम सभी व्यक्ति का 140 करोड़ की हमारी जनता है, ऑलराइट, भारत देश के अंदर, तो जितनी जितने यहाँ पे लोग हैं हर एक व्यक्ति की अपनी माइंडसेट, ऑलराइट, तो हमें यहाँ पे वही करना चाहिए stock market के जो मेरे माइंडसेट के हिसाब से जो स्टॉक मुझे सही लग रहा है मैं उसी में ट्रेड करूंगा। If you don't find this stock to be tradable मत करो, ऑलराइट, strategy को सीख लो, बट अगर नहीं लगता है तो मत करो। लेकिन मैं सिंपल मेरे अनुभव से कह सकता हूँ कि बड़े स्विंग का बड़ा रिवर्सल, छोटे स्विंग का छोटा रिवर्सल, और ये जितनी जल्दी आप यहाँ पे मान लोगे उतनी जल्दी फायदा आपको होगा। अब देखो फिर यहाँ पे, अब आप अभी हम यहाँ पे झगड़ रहे थे ना कि stop loss stop loss stop loss. अब देखो ये हाई बनाया, ये नीचे आया, पहले मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे था, उसको मैंने इस जगह पे टीएसएल किया। अब जैसे ये हाई यहाँ पे क्रॉस हो गया, अब आप अपना टीएसएल लेके आओ ना यहाँ पे, किसने मना किया? So now your entry is approximately at 131, your trail stop loss is at 145 and you are trading at almost 189. अब इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए, इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए, alright. So my uh, you know uh, point is only one and very very simple कि आपको सिर्फ और सिर्फ zigzag का इस्तेमाल करना चाहिए फॉर अ बिग ट्रेड्स, क्योंकि बड़े ट्रेड में बड़े स्विंग में ये अच्छा काम करेगा। अब मान लीजिए जोमेटो पसंद नहीं आता तो आप टाटा का स्टॉक देख लो, टाटा का स्टॉक पसंद नहीं आता तो कोई अदानी वाला स्टॉक देख लो, वो समझ में नहीं आता तो कोई दूसरा स्टॉक देख लो। आपको जो स्टॉक पसंद आता है उसमें करो, but if you just use this indicator for swing trading, you know the money is unlimited. Alright, आप इतने पैसे कमा सकते हो जितना आप सोच विचार भी नहीं कर सकते। मुझे पैसों से याद आया, रिसेंटली हमने एक बहुत ही बढ़िया आई वुड से अचीवमेंट हमने ये किया कि RISHABH AUTOMATION जी है वो हमारा अपना खुद का डेवलप किया हुआ ALGO सॉफ्टवेयर है। ये सॉफ्टवेयर को we have started in the year 2022, 2022 में हमने इसको शुरू किया। ऑलराइट, अब मैं क्या करता हूँ, पहले इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि ये मुझे लिखने नहीं दे रहा। Alright, so I have, alright, here it is. तो 2022 में हमने हमारा खुद का जो ALGO सॉफ्टवेयर है इसको हमने लॉन्च किया, और ये जो ALGO सॉफ्टवेयर है इसमें अभी के लिए हमारी जो गॉड strategy है वो यहाँ पे रन हो रही है। ऑलराइट, तो this is our software which is called RISHABH AUTOMATION. ये हमारा ALGO का खुद का सॉफ्टवेयर है जिसको हमने 2022 में अप्रोक्सीमेटली हमने लॉन्च किया था, एंड वी आर वेरी हैप्पी कि हमने 30 लाख का प्रॉफिट बुक करके अपने कस्टमर्स को ऑलरेडी दे दिया।
एंड ये 30 लाख से ज़्यादा ही होगा, कम नहीं होगा। तो ये एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट I would say कि दो साल के अंदर ज़ीरो से, बिल्कुल शून्य से शुरुआत करके हमने 30 लाख का प्रॉफिट बुक किया और वो हमने क्लाइंट को दे दिया। और the reason why we are very much excited, क्योंकि इन RISHABH AUTOMATION ये हमारा मिशन है that we want to create a portfolio of minimum 10 million with all our clients. जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ेंगे उनके साथ कम से कम हम यहाँ पे 10 मिलियन का पोर्टफोलियो बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं और उसमें जो 30 लाख है ये तो पहला स्टेप है। ऑलराइट, अब ये जो 30 लाख है ये कंपाउंड होगा। अब मान लीजिए दो साल लगे ना इसको 30 लाख पहुंचने में, अगले दो साल में मुझे पूरा विश्वास है कि ये जो फिगर है ये करोड़ों में आ जाएंगे, करोड़ में, क्योंकि we believe in a compounding. हमारी जितनी भी स्ट्रैटेजीज हैं, सारी की सारी जो स्ट्रैटेजीज हैं, it is only and only for compounding. तो if you are a trader and if you want to learn and earn with me, एक सिंपल काम करिए, इन्फो लिख के मैसेज भेज दीजिए तो WhatsApp number which is eight one four one eight three eight two double four. Alright, आज इस सेशन के अंदर मैं कोई ज़्यादा आपके साथ कोई पेड कोर्स में ज्वाइन करो ये भी मैं नहीं कहने वाला, बट एक बहुत ही I would say एक अच्छा अचीवमेंट जो हमें लगा, जो मुझे लगा कि मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँ। चलो एक काम करते हैं, zig zag के प्रैक्टिस के लिए कोई भी स्टॉक उठा के देख लेते हैं। अब देखो मैंने सिर्फ एच वाई लिखा तो यहाँ पे ये हाइब्रिड फाइनेंशियल सर्विसेज का चार्ट आ गया। ऑलराइट, अब ये चार्ट में ये zig zag चलता है या नहीं ये देखते हैं। अब देखो let me just try to teach you some of the proprietary tools. Alright, script selection का मैं आपको टूल बताता हूँ। अब मेरा ये, मेरे जीवन का ये नियम है कि मुझे है ना ये चीज़ नहीं पसंद, ये वाली जो चीज़ है ना ये मुझे नहीं पसंद। कोई भी स्टॉक के अंदर जब ये सर्किट लगता है, ऑलराइट, ये सर्किट मेरे फेवर में हो या अगेंस्ट में हो ये दूर की बात है, मैं तो उसके ऊपर मैं आया नहीं। मैं तो ये कहता हूँ कि मुझे ये सर्किट ही पसंद नहीं। अगर कोई स्टॉक आपका सर्किट बना रहा है, इसका मतलब क्या है? Now try to understand about the circuit. Circuit यानी एक ऐसा सिनेरियो कि जहां पे जो आप ट्रेड लेना चाहते हो वो आप नहीं ले सकते, जो मार्केट आपको जो अपॉर्चुनिटी देगा वही आप कर सकते हो, लेकिन आपके पास कोई एक्ट करने की, कोई सोच विचार करने की अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं है। तो मेरे स्क्रिप्ट सिलेक्शन का नियम है, ऑलराइट, स्मॉल कैप में कभी जाना नहीं, देखना ही नहीं, इंटरेस्ट ही नहीं है। एक के दस, एक दस का सौ वाले स्टॉक में कोई इंटरेस्ट नहीं है, because we have a strategy where using the, using the formula of compounding, मैं बिना रिस्क के मैं लार्ज कैप के अंदर मैं अपने पैसे को मल्टीप्लाई में कर सकता हूँ। ये मैं ऑलरेडी मेरे पास वो स्किल है। तो ऐसे स्टॉक जिसमें सर्किट लगता हो ना, मैं कभी नहीं जाता, राइट, पहला। दूसरा, ऐसे स्टॉक के जिसके अंदर बड़े बड़े कैंडल्स बनते हो, स्पाइक्स बनते हो, ऐसे स्टॉक के अंदर मैं कभी नहीं जाता। जैसे आपने एक स्टॉक के बारे में अभी हमने बहुत चर्चा देखी थी, जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड, ऑलराइट। अगर आप ये जी वाला स्टॉक का चार्ट देखोगे, देखो यहाँ पे स्पाइक, देखो यहाँ पे आपका गैप डाउन, ऑलराइट।
फिर आप देखोगे again a spike, again multiple spike, multiple big candles. तो again this should be also your criteria कि ऐसे स्टॉक, देखो ये मैं क्यों मना कर रहा हूँ, क्योंकि जैसे मैंने पहले ही बताया कि हर एक व्यक्ति का नेचर है, आपका भी एक नेचर है, मेरा भी एक नेचर है। तो इस तरीके का ये जो स्टॉक है इसका भी एक नेचर है कि गैप बनाना, बड़े कैंडल्स बनाना, वाइल्ड कैंडल्स बनाना, फिर बड़े विक्स बनाना, क्विक रिवर्सल, क्विक रिएक्शन, ये सारी चीज़ें अच्छी बात नहीं है। एंड स्पेशली अच्छा ट्रेडर को शायद ये चीज़ बहुत अच्छी लगे, क्यों? क्योंकि फटफट एंट्री एग्जिट मिलती है। लेकिन if you are a wealth creator, बड़ा पैसा बनाना है तो ये चीज़ें अच्छी नहीं है। ऑलराइट, ये चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो इसीलिए देखो एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, ये जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनी है, ऑलराइट, कभी ये फूड चेन वाले बिजनेस में नहीं आएंगे, alright, because it is very much variable business. लेकिन ये जो फूड चेन वाली जो बिजनेस है इनके ये सप्लायर बनेंगे। सो, बड़ा सोचना है तो बड़े बिजनेस में एंट्री करनी पड़ेगी, बड़ा सोच रखना पड़ेगा, बड़ा विचार रखना पड़ेगा। कई बार लोग कहते हैं कि भाई stock market में सात हज़ार स्टॉक है, alright, don't take it in a negative way, you will say you have a seven thousand opportunity to choose for, alright, क्योंकि जहां पे ऑप्शन ज़्यादा होंगे वहां पे आपके पास एक्शन लेने के फ्रीडम ज़्यादा होंगे। अब इस स्टॉक में अगर सर्किट लग गया तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मेरे हाथ में कोई गेम है ही नहीं, ऑलराइट। इसीलिए मैं इस तरीके के स्टॉक में मैं नहीं जाता। Let me just write T F, मैंने ऐसे ही मैंने लिखा टी एफ। अब टी एफ के अंदर कोई स्टॉक आता है तो देखते हैं। अब देखो प्रॉब्लम क्या है, if I go in a B S C, तो बी एस सी में बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो शायद हमें पसंद ना आए। तो let me just search N S E, N S E में देखते हैं कि टी नाम से कुछ मिलता है क्या, नहीं मिल रहा है। चलो let me just write O P. ऐसे ही मैं तो रैंडमली लिखता हूँ और मैं ऐसे ही करता हूँ। अगर मुझे ये जानना है कि भाई मेरा you know script selection अच्छा है या नहीं, तो मैं ऐसा मैं करते रहता हूँ, ऑलराइट। जैसे यहाँ पे बेयर्स क्रॉप साइंस लिमिटेड, अब क्रॉप साइंस यानी ये कोई you know खेती वाली से रिलेटेड कुछ कंपनी लग रही है ऐसा मुझे, I am really not sure, ये मैंने नाम भी पहली बार यहाँ पे देखा, but just look at this stock, alright. इसके अंदर मुझे स्विंग्स काफ़ी अच्छे लगे, swings are very very good, alright, और इसमें गैप नहीं बन रहा, ये भी वेरी गुड। अब देखो ये दो पड़ाव पास हो गए। नेक्स्ट अब मैं सीधा मैं देखता हूँ ये स्टॉक का चार्ट सिंस इंसेप्शन, तो मुझे समझ में आता है कि ये जो स्टॉक है किसी समय पे चौंतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा था, थर्टी फोर रुपीज़, आज ये ट्रेड कर रहा है पाँच हज़ार दो सौ चौवन पे। तो I would say without fail it this stock is multi bagger, इसमें कोई दो राय है नहीं। बट एक यहाँ पे आई वुड से थोड़ा सा अगर आपका ध्यान गया हो यहाँ पे तो दो हज़ार दो और दो हज़ार दस बीस बीच का चार्ट कहाँ पे गया, तो दो हज़ार तीन से लेके दो हज़ार दस ही मान के चलते हैं कि इसका यहाँ पे चार्ट अवेलेबल नहीं है। हो सकता है कि यहाँ पे ये टेक्निकल ग्लिच हो, लेकिन इसको वेरीफाई करना ज़रूर है, राइट। जैसे अब अब मैं समझता हूँ कि this stock beautiful stock, no problem, no if no but, कोई दिक्कत नहीं है, मल्टी बैगर स्टॉक है। अब यहाँ पे what I am observing is कि एक रेंज यहाँ पे बना, एक रेंज यहाँ पे बना, तो the stock right now it is in a range shift scenario, alright. तो इस सिनेरियो में ट्रेड करना चाहिए या नहीं, it is again a part of a, you know personal criteria. But ये सारी चीज़ें मुझे कैसे पता चली? Only and only with the help of this zigzag, alright. क्योंकि ये आपके हायर हाई ऊपर जाने चाहिए, जा रहे हैं क्या? नहीं, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, इस तरीके से stock market में काम नहीं होता, ऑलराइट। तो आई होप आज के इस सेशन के अंदर जो zigzag के बारे में मैंने आपको जो इन्फॉर्मेशन दी, जो मैंने बताया, जो मैंने एक्सप्लेन किया, ये आपको अच्छा लगा होगा। एक सिंपल सवाल मैं पूछूं कि अगर आपको आज के इस सेशन को 1 से 10 में नंबर देना पड़े तो कितने दोगे? Can you please quickly write in a comment section, can you just write in a comment section कि आज के इस सेशन के अंदर जो zigzag हमने जो डिस्कशन किया, जो केस स्टडी देखा, मैंने कुछ आउट ऑफ द बॉक्स जाके भी मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई। ये आपको, अ, इसको एक से नंबर, अ, 10 में नंबर देना पड़े तो आप कितने नंबर दोगे? तो मैं जैसे देख पा रहा हूँ कि आप सारे लोगों के जो कमेंट्स रिव्यू आ रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले सेशन में मिलेंगे। तो आज जैसे zigzag के ऊपर डिस्कशन किया ना, वैसे और एक इंडिकेटर के ऊपर डिस्कशन करेंगे, बहुत सारी चीज़ें देखने, सुनने, सीखने, समझने की कोशिश करेंगे। Till then all I can say is take care of your hard earned money and जय हिंद।